कक्षा सात, पाठ दूसरा, हंस और कौवा। हंस और कौवा के जो है आप प्रश्न उत्तर देखिए। पहले तो आप पाठ का उद्देश्य देखिए। हंस और कौवा जो पाठ का उद्देश्य है, अपनी क्षमताओं के अनुसार कार्य करने की सीख देना, दया और विनम्रता जैसे नैतिक मूल्यों का विकास करना, शक्ति और विनम्रता का संबंध बताना, अहंकार से बचने की सीख देना, पाठ का भावानुसार वाचन सिखाना, कठिन शब्दों के अर्थ और विशिष्ट प्रयोग बताना, संज्ञा के भेद और सदा स्त्रीलिंग सदा पुल्लिंग का परिचय देकर अभ्यास कराना, विभिन्न गतिविधियों द्वारा सृजनात्मक क्षमता का विकास करना, आवृत बोध का अभ्यास करवाना। आगे देखो आप प्रश्न उत्तर इसके। पाठ का आप सार देखिए। प्रमुख लोककथा द्वारा यह सिखाने का प्रयास किया गया कि प्रत्येक अपने, प्रत्येक की अपनी क्षमता होती है, किसी को भी अपनी क्षमता से अधिक बखान नहीं करना चाहिए तथा दूसरों के गुणों का सम्मान करना चाहिए। एक सरोवर में कुछ हंस रात्रि विश्राम के लिए ठहरे। बरगद के वृक्ष पर रहने वाले एक कौवे को वे अनोखे प्राणी लगे। उनसे अपनी उड़ने की क्षमता का बखान करने लगा कि वह इक्यावन तरह की उड़ानें जानता है। लेकिन हंस तो हंस थे, उड़ने में भला हंस और कौवे का क्या मुकाबला। कौवे ने इधर उधर उड़कर इक्यावन उड़ान उड़ानें दिखाई। अब हंसों की बारी थी। एक युवा हंस ने कौवे के साथ उड़ान भरी। कौवा उसके एक उड़ान का भी मुकाबला नहीं कर सका और पानी में डूबने लगा। तब हंस ने कौवे की जान बचाई और कौवे को भी अपनी गलती का एहसास हो गया, भान हो गया। वह जान गया कि कौन कितने पानी में है। तो इसके देखो पाठ के दूसरे पाठ के आप प्रश्नोत्तर देखेंगे। मानक वर्तनी एवं वाचन उच्चारण, केवल आपको मानक उच्चारण का यही होता है, दिए गए शब्दों से तो इनको वैसे के वैसे आप अपनी जो आपकी पुस्तक में दिए हुए हैं उनको वैसे के वैसे कर लें। और देखिए बताइए, पहला प्रश्न नंबर वन है, कौवा कहाँ रहता था? तो कौवा सरोवर के किनारे एक बड़े बरगद के पेड़ पर रहता था। दूसरा है ख, कौवे को कितनी उड़ानें आती थी? तो आप कौवे को इक्यावन उड़ानें आती थी। ग है प्रश्न नंबर ग, कौवा हंसों को क्यों पहचान नहीं सका? उत्तर है, कौवे ने अपनी जिंदगी में पहली कभी पहले कभी हंस नहीं देखे थे, इसलिए वह हंसों को पहचान नहीं पाया।
घ प्रश्न है, पानी से निकलकर हंस ने कौवे के साथ क्या किया? तो आप आंसर लिखेंगे, कौवे ने पानी से निकालकर हंस ने कौवे को अपनी पीठ पर बैठा लिया, फिर उसे लेकर ऊपर आसमान की ओर उड़ गया। सोचिए मूल्यपरक प्रश्न। लोग शेखी बघारना अथवा शो ऑफ करना इसलिए ज़रूरी समझते हैं क्योंकि वह दूसरों के सामने अपने ज्ञान, धन अथवा रुपए का प्रदर्शन कर अपने को श्रेष्ठ दिखाना चाहते हैं। वे अपने तो आप इसको ये कर लेंगे, उसके बाद में लिखिए, सवेरा होने पर कौवे ने किन्हें देखा? तो उत्तर में लिखोगे आप हंसों को। हंस ने कौवे को अपने साथ कितनी उड़ानें भरने को कहा? एक। तो दूसरा प्रश्न नंबर देखिए आप, गद्यांश पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। गद्यांश आप किताब के अंदर दिया है। तो पहला प्रश्न है, कौवे ने पहले उड़ान किस प्रकार भरी? तो कौवे एक मिनट के लिए ऊपर उड़ा और बोला, ये हुई एक उड़ान। दूसरा है, तीसरी उड़ान में कौवे ने क्या कहा? तीसरी उड़ान में कौवा पेड़ के पत्ते पत्ते पर उड़कर बैठा। हंस मन ही मन क्यों हंसते रहे? हंस कौवे की मूर्खता पर हंस रहे थे। क्या सच में कौवे को इक्यावन तरह से उड़ना आता था? इसका क्या अर्थ है? वास्तव में कौवे को इक्यावन तरह से उड़ना नहीं आता था। हंसों के सामने वह अपनी अयोग्यता और मूर्खता छुपाने के लिए वह तो सिर्फ शेखी भगा रहा था। देखो तीसरा प्रश्न है, संक्षेप में उत्तर लिखिए। कौवे का रंग रूप कैसा था? तो आपको कौवा काजल की तरह काला, काना और लंगड़ा था। खैर, नौजवान हंस ने कौवे से क्या कहा? नौजवान हंस ने कौवे से कहा, कोई भैया अब तो हद हो गई, छोटा मुंह बड़ी बात हो जाएगी, आओ हम कुछ दूर उड़ उड़ लें, लेकिन पहले हमें अपने इक्यावन उड़ाने तो दिखा दो, लेकिन पहले हमें इक्यावन उड़ाने तो दिखा दो, फिर हम भी देखेंगे और हमें पता चलेगा कि कैसे कौवा कौवा है और हंस हंस है। हंस ने कौवे की जान क्यों बचाई? तो आप कहोगे कौवे को गिड़गिड़ाते देख हंस को उस पर दया आ गई। जब हंस ने देखा कि कौवे को अपनी गलती का एहसास हो गया है तो उसने कौवे की जान बचाई और वापस बरगद के पेड़ पर बैठा दिया। विस्तार से उत्तर लिखिए। चौथा जो है, कौवे ने ऐसा क्यों कहा? कौवे की बराबरी कभी किसी ने नहीं, नहीं की। कौवे ने कौवे का दृष्टिकोण बहुत ही संकुचित था, वह घमंडी भी था, वह काऊं काऊं कर बोलता था। जब वह उड़ता तो लगता था कि अब गिरा, तब गिरा, पर वह मानता था कि उसकी तरह न कोई उड़ सकता है, न कोई और नहीं बोल सकता है। उसके घमंड की कोई सीमा नहीं थी। उसका दिमाग सदैव ही सातवें आसमान पर रहता था। अहंकार से ग्रसित होकर ही कौवे ने ऐसा कहा कि कौवे की बराबरी कभी किसी ने की है। खैर, कौवे ने अपनी इक्यावन उड़ानें किस तरह दिखाई? कौवा एक मिनट के लिए ऊपर उड़ा और बोला, ये हुई एक उड़ान। फिर नीचे आया और बोला, ये हुई दूसरी उड़ान। फिर पत्ते पत्ते पर उड़कर बैठा और बोला, ये हुई तीसरी उड़ान। बाद में एक पैर से दाहिनी तरफ़ उड़ा और बोला, यह चौथी उड़ान। फिर बात बाईं तरफ़ उड़ा और बोला, ये पाँच उड़ान। कौवा अपनी ऐसी उड़ान दिखाता गया, पाँच, सात, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पचास और इक्यावन उड़ानें उसने ऐसे ही दिखा दी। हंस के साथ उड़ते समय कौवा पहले तो आगे था, पर कुछ देर बाद पीछे रह गया। क्यों? तो आप कहोगे, कौवे ने फटाफट पंख फड़फड़ाकर हंस के साथ उड़ना शुरू कर दिया, पर हंस धीरे धीरे पंख फड़फड़ाता हुआ कौवे के पीछे पीछे उड़ने लगा। शुरू शुरू में कौवा आगे था, तब तक उसके पैरों में शक्ति बाकी थी। तब तब तक वह आगे आगे और हंस पीछे पीछे उड़ता रहा, पर जल्दी वह थक गया और हंस से पिछड़ने लगा। उसमें उड़ने की ताकत नहीं रही, जबकि हंस एक गति से बिना थके उड़ता रहा और कौवे से आगे निकल गया। कौवे को डूबता देख हंस का उसे बचाना कहाँ तक उचित था? कौवे को उड़ता देख हंस का उसे बचाना उचित था, क्योंकि कौवा अपनी मूर्खता और अहंकार के कारण बड़बोलेपन का शिकार था, जबकि हंस क्षमता और योग्यता होते हुए विनम्र और विवेकवान था, उसमें अहंकार नहीं था। उत्तम जन ही दया और क्षमा कर सकते हैं। कहा भी गया है, क्षमा शोभती इस भुजंग को जिसके पास गरल हो। आज से स्पष्ट कीजिए। इस पंक्ति का आशय है कि अब कौवे में उड़ने की शक्ति नहीं रह गई थी और पानी में अब डूबने ही वाला था। और दूसरे का लाइन है, दूसरे का आंसर है, इस पंक्ति का आशय है कि अब उसका अहंकार चूर चूर हो चुका था, उसे अपनी गलतियों गलतियों और सीमाओं का एहसास हो गया था। तो आप क्वेश्चन आपकी किताब में देखेंगे, आंसर इसमें से आप कर लेंगे, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। कोष्टक में दिए गए शब्दों की सहायता से रिक्त स्थान भरिए, जैसे पंख फड़फड़ाना, मुँह बुदबुदाना, होठ थरथराना, हाथ कपकपाना, जीभ लपलपाना और आँख मिचमिचाना। इसके इनके आप दूसरे प्रश्न में आप इनके विलोम लिखिए। गिरना का होता है उठना और डूबना का डूबना का होता है उतराना। बेवकूफ़ का अकलमंद और जवाब का सवाल, घमंडी का विवेकी और काला का गोरा। दो दो पर्यायवाची लिखिए। पानी का जल और नीर, सरोवर, सर, जलाशय, तालाब भी लिख सकते हो। आसमान, नभ आकाश, कोशिश, प्रयत्न, प्रयास। समुद्र का होता है सागर, रत्नाकर। रात का होगा पर्यायवाची निशा और रजनी। सवेरा का होता है प्रातः और भोर। खून का होता है रक्त और लहू। संज्ञा शब्दों को रेखांकित कर उनके भेद भी लिखिए। संज्ञा शब्द देखो, इसमें कौवा काजल की तरह काला था, तो कौवा और काजल तो हो गए संज्ञा, कौवा, काजल, नाम है ना ये, तो यहाँ पे कौवा और काजल जो है संज्ञा शब्द है और जातिवाचक संज्ञा है। ख के अंदर हंस सरोवर में रात भर रही, हंस और सरोवर इसमें संज्ञा शब्द है और ये भी जातिवाचक है। ग के अंदर है कौवे ने अपनी उड़ान दिखाई, कौवे को अंडरलाइन कर दो और उड़ान को अंडरलाइन कर दो, तो कौवा और उड़ान संज्ञा शब्द हो गए और इसमें है जातिवाचक और उड़ान हो गया भाववाचक संज्ञा। घ उसके पंख पानी छूने ही लगे थे, तो पंख और पानी को अंडरलाइन कर दो संज्ञा शब्द, और ये भी जातिवाचक संज्ञा। न के अंदर कहो भैया यही उड़ान दिखानी थी ना, तो भैया और उड़ान जातिवाचक और भाववाचक संज्ञा। इन शब्दों के लिंग बदलिए। तितली, तो तितली पुल्लिंग होती तो आप लिख दो नर तितली। चीता का मादा चीता, छिपकली का नर छिपकली, कोयल का मादा कोयल, मक्खी का नर मक्खी और मैना का नर मैना, कौवा का मादा कौवा, मछली का नर मछली, गिलहरी की नर गिलहरी। कौवा का आप कौवे लिखेंगे तो गलत हो जाएगा, तो उसको कहेंगे मादा कौवा। विषय संवर्धन संबंधित सब्जेक्ट एनरिचमेंट एक्टिविटीज आपके मतलब की नहीं है। क्या होता है यदि, क्या होता है यदि कौवा यदि ये घटना अन्य पक्षियों को सुनाता तो कहता कि मैंने तो हंसों को अपनी उड़ान दिखा दी, हंस मुझसे ही, हंस तो मुझसे ही डर गए थे, वे तो एक ही उड़ान जानते थे, फिर भी उन मैं फिर भी मैंने उनसे टक्कर ली और बराबरी पर रहा। वह दूसरे पक्षियों के सामने शायद तब भी अपना गुणगान करता रहता। ये होता। ये आपके प्रश्नोत्तर जो है अपठित बोध कर लेंगे आप। जैसे मैंने देखा नहीं छूटा तो क्या इसका क्वेश्चन है, साँझ के समय कवि की मनस्थिति कैसी थी, तो आपको कि कवि हम्म, साँझ के समय कवि की मनस्थिति कैसी थी? कवि परेशान सा हो गया था, उसका मन भारी था और शरीर दुर्बल था, उबा हुआ था। कवि को चाँद का रूप कैसा दिखाई दे रहा था? कवि को चाँद पानी कवि का चाँद पीले गुलाब जैसा लग रहा था, हल्के हल्के रंग की हल्दी सा भी लग रहा था। कवि ने चाँद के पीले गुलाब और हल्की हल्दी के रूप का माना है। यहाँ डूबने और तैर कर थकने से किसकी ओर इशारा है? चाँद की ओझल हो जाने पर डूबना, आकाश चाँद के भ्रमण करने को तैरना का है। ये छोड़ दो आप, इस ये करो तो कर लेना। वैसे चाँद के दो पर्यायवाची शब्द हैं, विधु और रजनीश।
ठीक है, ये भाषा का खेल आप कर लेंगे। उसके बाद में आप जो है अगला जो पाठ है, देखो ये भी अगर ये है ना नया वर्णमाला के अंदर आप लिखना चाहो तो ये क्या क्या कहना चाहिए चाँद के दो विदु, रजनीश, राकेश, मयंक बहुत सारे होते हैं, कोई सब कर होती है। ये आपका पाठ पूरा हो गया। प्रश्नोत्तर जिनको परेशानी आ रही थी अब वो ये नहीं कहेंगे कि हमने प्रश्नोत्तर नहीं आते, आप होमवर्क कर लेंगे कक्षा सात के छात्र, और जो है प्रश्न करने के बाद में जो है आप अपना काम कर लेंगे।